हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel success classes with Vimal पर। स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम अपने चैनल पर बीटेक की electronics and communication engineering branch के कुछ सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं और इसके साथ ही डीएलएड प्रथम सेमेस्टर की भी तैयारी करा रहे हैं। स्टूडेंट्स, यदि आप इनमें से कुछ भी पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और हाँ स्टूडेंट्स, यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें, ठीक है। चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? चलिए, जैसा कि आपको पता ही है, हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर अब सॉल्व कर रहे हैं। एक पेपर हम सॉल्व कर चुके हैं 2016-17 का और सेमेस्टर का, अब इवन सेमेस्टर का हमारा चल रहा है, ठीक है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो वो वीडियोस भी देख लें, तीन वीडियो में वो कंप्लीट हुआ है और इसका भी हम सेक्शन ए कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम सेक्शन बी को कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे ना सारे तो आप मेरे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं आगे सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी को आज सॉल्व करते हैं। सेक्शन ए हमने उसमें कंप्लीट कर लिया, उसको भी आप देख लीजिए। देखिए, पेपर जो है सॉल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो हैं बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं हमारे करंट सेमेस्टर के एग्ज़ाम में, ठीक है। तो इसलिए एग्ज़ाम में क्या है कि हमें प्रीवियस ईयर के कम से कम ज़्यादा भी नहीं तो तीन से पाँच पेपर ज़रूर सॉल्व करके जाना चाहिए, उनसे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, ठीक है। जैसा कि हमने एक पेपर किया था 2016-17 का और सेमेस्टर का, उसके बाद जब हम इवन सेमेस्टर का कर रहे हैं तो हम इसमें भी देख रहे हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं और रिपीट हो रहे हैं। एक एक देखो, एक ही साल में दो सेमेस्टर, दोनों सेमेस्टर में क्या है कि पहले सेमेस्टर में जो क्वेश्चंस आए हैं वो दूसरे सेमेस्टर में रिपीट हो रहे हैं, कितनी बड़ी बात है। तो इसलिए आपको ज़रूर तीन से कम से कम तीन से पाँच पेपर ज़रूर सॉल्व करके जाना चाहिए, पढ़ के जाना चाहिए। तो वो सारी प्रॉब्लम्स कि बच्चे कैसे सॉल्व करें, कहाँ से अरेंज करें उनका सॉल्यूशन, तो उनको सबको दूर करने के लिए मैंने आपको इनका सॉल्यूशन देना स्टार्ट किया है। आप वीडियो पूरा देखेंगे और वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको पूरा ज्ञान मिलेगा। अगर आप अधूरा वीडियो देखेंगे तो अधूरा ही आपको ज्ञान मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो अपने दोस्तों को भी बोलिए ज़्यादा से ज़्यादा जो नहीं देख रहे हैं वो भी देख लें, क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा मदद देने वाले हैं, ठीक है। या आपके जो भी फ्रेंड जहाँ पर भी कहीं पर भी पढ़ते हों आप उनसे भी बोल सकते हैं, जो कहीं पर भी हों उनको भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि आप ही देखें, आप अपने जो दोस्त कहीं और भी पढ़ रहे हैं अगर वो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना चाहते हैं तो आप ये वीडियो उनको भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सेक्शन बी। आज 2016-17 का जो पेपर है हमारा, इवन सेमेस्टर का, उसका हम स्टार्ट करते हैं सेक्शन बी। इसमें देखिए सेक्शन बी में हमें क्या करना है, फाइव क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है, और सेवन सेवन मार्क्स के हैं, थर्टी फाइव मार्क्स के, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन दिया है वो क्या दिया हुआ है, explain the V I characteristics of P N junction diode. बहुत बार बहुत बार हम कर चुके हैं इसको, क्लास में मैंने पढ़ाया है आपको V I characteristics of P N junction diode, बहुत इंपॉर्टेंट बोला है आपको। ये देखिएगा पिछले सेमेस्टर में भी आया था और इस सेमेस्टर में भी रिपीट हो गया, ठीक है। तो क्या है, सिंपली हम डिज़ाइन कर लेंगे, एक्सप्लेन करने के लिए बोला है तो उसके लिए हम ड्रॉ भी करेंगे, ठीक है, ड्रॉ भी करेंगे, ठीक है। इस तरह से ये हमारा जर्मेनियम के लिए हो जाएगा, सिलिकॉन के लिए हो जाएगा। इससे पिछले वीडियो में, पिछले पेपर में भी आया था, ये मैं आपको उसमें भी बता चुका हूँ। इस तरह से ये हमारा रिवर्स बायसिंग हो जाएगा, या फॉरवर्ड बायसिंग, या reverse biasing, forward characteristics, reverse characteristics, ठीक है ना। और फिर हम आइडियल के लिए भी दिखा सकते हैं, ये तो प्रैक्टिकल की बात हो गई, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाता है, ये हमारा फॉरवर्ड वोल्टेज वी एफ, ये हमारा वी आर रिवर्स वोल्टेज, ये हमारा आई एफ फॉरवर्ड करंट और ये हमारा रिवर्स करंट आई आर, ठीक है। तो ये मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में बता चुका हूँ, आप उसमें भी जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आगे एक क्वेश्चन और पूछा गया है साथ में, इसलिए फाइव मार्क्स का दिया गया है। क्या पूछा गया है कि how how it is differ from Zener diode. तो ठीक है, जानने के लिए देखिएगा कि मैं कुछ पॉइंट्स आपको बोल रहा हूँ, आप वो नोट कर लीजिए, कॉपी और पेन जरूर लेकर बैठा करें जब भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा करें, ठीक है। क्योंकि आपके पास देखो मैंने पेपर तो व्हाट्सएप के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा ही दिए हैं, बाकी पेपर इसमें भी चल रहा है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप उनको जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर करा रहा हूँ जो थियोरेटिकल है वो तो आपके पास नोट्स में है, ठीक है, वीडियो बस वीडियो में भी हैं। बाकी जो न्यूमेरिकल्स होते हैं या जो डिफरेंट चीज़ होती है जो मैंने पढ़ाई नहीं है अभी तक, वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, तो वो आप आपको नोट करते हुए चलना चाहिए, ठीक है, ताकि आपके पास वो भी अवेलेबल रहे, या फिर जितनी बार चाहें उतनी बार आप वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब जो हमारा देखिए, मैं इसको क्या करता हूँ, इसने डिफरेंस पूछा है तो मैं सोच रहा हूँ कि इसको भी टेबल की फॉर्म में कवर कर लेता हूँ ताकि बहुत अच्छा इफेक्ट पड़े। सपोज़ कीजिए यहाँ पर हमने जेनर डायोड ले लिया और यहाँ पर हमने पी एन जंक्शन डायोड ले लिया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, पहला पॉइंट लिखना है जो हमारा जेनर डायोड की करेक्टरिस्टिक्स, हम आइडियल के केस में लेके चलेंगे दोनों को, ठीक है, आइडियल के केस में। तो अब ये जो हमारा जेनर डायोड है इसमें हम लिख सकते हैं कि operate in reverse bias condition, ये रिवर्स बायस कंडीशन में ऑपरेट होता है और ये operate in forward bias condition, यानी कि फॉरवर्ड बायस कंडीशन में ऑपरेट होता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं, दूसरा पॉइंट क्या लिख सकते हैं, करेक्टरिस्टिक्स बना सकते हैं, करेक्टरिस्टिक्स बता सकते हैं कि the characteristics lies in the third quadrant, यानी कि जो हमारा ये होता है जेनर डायोड, इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है वो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करती है, ठीक है, और इसकी जो है वो सेकंड में करती है, कहाँ, यहाँ पर, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायसिंग में वर्क कर रहा है, ठीक है। और ये भी कह सकते हैं तीसरा पॉइंट जो है, dynamic Zener resistance is very small in reverse breakdown condition, ठीक है। तीसरा हमने क्या बताया पॉइंट जेनर के लिए कि dynamic Zener resistance is very small in reverse breakdown condition, और इसमें कह सकते हैं कि the diode resistance in reverse bias condition is very high, ठीक है, क्योंकि इसका जो रिवर्स बायसिंग में रेसिस्टेंस होता है डायोड का बहुत ज़्यादा हाई होता है, इसीलिए हम ये मानते हैं इसमें करंट फ्लो नहीं होता। इसका क्या है, रेसिस्टेंस जो है स्मॉल होता है, इसलिए क्या होता है इसमें करंट ज़्यादा फ्लो होता है, ठीक है। सिंबल भी अगर हम बनाना चाहें तो सिंबल भी बना सकते हैं। सिंबल हम कैसे बना सकते हैं? सिंबल हम इस तरह से बना के सिंबल भी डिफरेंस में बता सकते हैं, जेनर और पी एन ये है। तो जेनर का जो सिंबल होता है वो इस तरह से यहाँ जेड फॉर्म बनी होती है, और ये तो हमने पढ़ाई है, ये हमारा सिंपल होता है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद हम ये भी कह सकते हैं कि एप्लीकेशन अगर देखें हम जेनर डायोड की तो क्या लिखेंगे इसमें कि applications of Zener diode are voltage regulator, ठीक है, protection circuits and voltage limiters, यानी वोल्टेज लिमिटर्स में हम यूज़ करते हैं करते हैं इसको, रेगुलेटर्स में हम यूज़ करते हैं। और अगर पीएन जंक्शन डायोड की एप्लीकेशन देख लें तो रेक्टिफायर हम पढ़ चुके हैं, मल्टीप्लायर्स हम पढ़ चुके हैं, क्लिपर, क्लैम्पर, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम इनको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने काफ़ी सारे आपको डिफरेंस बता भी दिए हैं, आप चाहे जितने नोट कर लीजिए, ठीक है, इतने सफिशिएंट होंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से रिपीट हो रहा है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से, और ये वाला क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से नहीं बल्कि बार बार रिपीट होगा और हर बार रिपीट होगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि draw the circuit and discuss the working of full wave bridge rectifier, ठीक है। देखिए रेक्टिफायर में भी ज़्यादातर ब्रिज ही पूछा जाता है, ये ध्यान रखिएगा, और ज़रूरी नहीं कि ब्रिज पूछा जाए, आपके में सेंटर टाइप भी पूछा जा सकता है और हाफ वेव भी। तो आप पढ़ के पूरे रेक्टिफायर जाएंगे, टोटल मिला कुल मिलाकर रेक्टिफायर जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। With suitable input output waveform, मैं आपको वीडियो के माध्यम से भी पढ़ा चुका हूँ ब्रिज रेक्टिफायर, बल्कि सारे रेक्टिफायर, और साथ ही साथ आपको क्लास में भी मैंने ये पढ़ाया था, ठीक है। और what is peak inverse voltage of bridge rectifier, ये भी मैं आपको पीक इनवर्स वोल्टेज भी कितनी होती है वीएम, ये आपको मैं बता चुका हूँ, ठीक है, वीडियो में भी, ठीक है। डायग्राम मैं एक बार फिर से बना के दिखा देता हूँ, या वैसे बनाने की तो कोई आवश्यकता है नहीं क्योंकि आप इसको कई बार पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होता है, यहाँ पर हम डायोड यूज़ करते हैं। अभी फ़िलहाल मैं डायोड बना नहीं रहा हूँ, ठीक है। ये यहाँ पर इस तरह से, ठीक है, ये चार डायोड आप यहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए ये आप पढ़ चुके हैं और मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसमें भी आप देख लीजिएगा वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से रिपीट कि क्या है कि देखिए MOSFET, दूसरा जो क्वेश्चन आता है थर्ड यूनिट में, पहला तो देखिए पहली यूनिट में से है, ये दूसरा दूसरी यूनिट में से है, तीसरा तीसरी यूनिट में से है। अब तीसरा यूनिट जो है हमारा बीजेटी MOSFET, उसमें बीजेटी न्यूमेरिकल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल के लिए मतलब जो बायसिंग है उसमें फाइव टाइप्स की, उनमें से एक बायसिंग पे न्यूमेरिकल या वो बायसिंग जरूर पूछेगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट पूछेगा। और इसमें ही वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब दूसरी तरफ MOSFET जे फैट आता है एफ में तो MOSFET बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो एक MOSFET जरूर पूछा है, तो इसने P channel depletion type MOSFET इस बार पूछा है, ठीक है, P channel depletion type MOSFET इसने इस बार पूछा है। तो ये इसका मतलब क्या है कि यानी कि MOSFET भी आपको पढ़ के जाना है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको पढ़ के जाना है ज़रूर, ठीक है ना। चलिए तो पी चैनल MOSFET पूछा है इसने, depletion type, depletion type MOSFET पूछा है, ये ध्यान रखिएगा, कभी एनहेंसमेंट टाइप MOSFET करके आ जाएं आप, ठीक है। चलिए तो अब हमने क्या करना है, Depletion type MOSFET. और इसने क्या कहा है, और ये इसका जो लिंक है, मैं इसका लिंक आपको वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाकर चेक कर लीजिए, MOSFET के नाम से उसमें मिल जाएगा। उसमें मैंने पढ़ाया है MOSFET, आपको दोनों पढ़ाए हैं सारे, आप एक साथ पढ़ लीजिएगा, वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। अब इसने करेक्टरिस्टिक्स और पूछी है और P N channel depletion type, P channel depletion type MOSFET, ठीक है। तो करेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको क्लास में नहीं पढ़ा पाया था, वीडियो भी नहीं दे पाया था, इसलिए मैं पिछले प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर था उसमें जो करेक्टरिस्टिक्स पूछी गई थी वो वहीं पे बता दी थी, यहाँ पर भी इसकी मैं करेक्टरिस्टिक्स आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए जो हमारा जे फैट होता है और जो हमारा डी MOSFET होता है, उनकी दोनों की करेक्टरिस्टिक्स सेम होती है, ठीक है। तो करेक्टरिस्टिक्स हमारी दो टाइप की होती हैं, एक होती है हमारी ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स एफ ई टी में और एक होती है ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। अगर एन चैनल की बात करें और पी चैनल की बात करें, दोनों की ही हमारी क्या होता है, थोड़ा थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंस होता है, ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स में होता है, ठीक है। चलिए, तो जो ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स है किसकी, पी चैनल, किसकी, जे फैट या डिप्लीशन टाइप MOSFET, तो दोनों के लिए क्या करेक्टरिस्टिक्स हम ड्रॉ करेंगे, इस तरह से हम करेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करते हैं, ठीक है। और हमें ये पता है कि हम एफ ई टी में क्या होता है, हमारा जो आउटपुट है यानी कि आउटपुट जो करेक्टरिस्टिक्स है वो इनपुट वोल्टेज पर डिपेंड करती है, ठीक है। आउटपुट, अब ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स जो एक्चुअल में होती है वो हमारी क्या कहलाती है, एक तरह से इनपुट आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स या जो भी है, मतलब ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स और ट्रांसफ़र करेक्टरिस्टिक्स, ये दोनों क्या है हमारी, आ, मतलब ये दोनों का जो करेक्टरिस्टिक्स है मतलब दोनों वोल्टेज पर डिपेंड करती हैं कुल मिलाकर एफ ई टी में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ड्रेन करंट हमारा होता है I D, और ये हमारा यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा हमारा वी डी एस, ठीक है, वी डी एस, क्लियर। तो अब इसमें क्या होगा, यहाँ पर जब हम इसमें अप्लाई करते हैं, क्या अपना वोल्टेज अप्लाई करते हैं, तो क्या होगा, देखिए आउटपुट ड्रेन करेक्टरिस्टिक एक तरह से आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स है, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, आउटपुट करंट हमने ले लिया, आउटपुट वोल्टेज हमने ले लिया, तो ये डिपेंड किस पे कर रही है करंट, ये वी जी एस पर डिपेंड कर रही है। वी जी एस क्या होता है, इनपुट वोल्टेज, तो ये भी वी जी एस है, ये भी वी जी एस है, ये भी वी जी एस है और ये भी वी जी एस। जब हम वर्किंग पर जाएंगे, वर्किंग देखेंगे तो क्या देखा था हमने, जो पी टाइप है उसमें अगर हमारा वी जी एस जब हम जीरो रखते हैं तो करंट मैक्सिमम होता है। उसके बाद जैसे जैसे हम पॉजिटिव में बढ़ाते चले जाते हैं तो हमारा क्या होता है, ये हमारा इस तरह से टू थ्री सिक्स इस तरह से बढ़ा सकते हैं, आप दिखा सकते हैं, करंट जो है कम होता चला जाता है जैसे ही हम gate to source voltage increase करते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारा क्या हो गया, ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स हो गई पी चैनल के लिए। अगर एन चैनल की बात करेंगे तो एन चैनल में हम माइनस में, क्योंकि यहाँ पर ये नेगेटिव में ही है, क्योंकि वी जी एस जो लगा होता है गेट टू सोर्स वोल्टेज, उसका गेट पर जो टर्मिनल होता है वो नेगेटिव होता है, ठीक है। तो बस ये दोनों मैंने बता दिया, पी चैनल एन चैनल के लिए ड्रेन करेक्टरिस्टिक्स। जो ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स होती है, ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स में क्या होगा, ये हमने I D लिया और ये हम इसमें क्या लेंगे, एक तरह से जो ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक्स होती है वो हमारी इनपुट करेक्टरिस्टिक्स भी हम कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा वी जी एस हो गया पॉजिटिव और ये हमारा आईडी हो गया। तो अगर हम बात करें किसकी, पी चैनल की, तो पी चैनल में वीजीएस पॉजिटिव होता है, तो स्टार्टिंग में क्या होता है, आईडी करंट मैक्सिमम होता है, जब जीरो होता है, जैसे जैसे वीजीएस हम बढ़ाते चले जाते हैं आईडी हमारा जो है वो कम होता चला जाता है। तो ये तो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई इतनी पी चैनल की। अगर हम एन चैनल की बात करें तो आप इसको नहीं बनाएंगे, फिर क्या बनाएंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और ये वीजीएस नेगेटिव है क्योंकि उसमें नेगेटिव होता है तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे मैक्सिमम से, और जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ाते चले जाएंगे नेगेटिव में ये कम इधर इंक्रीज होता चला जाएगा, ठीक है। कलर चेंज करके मैं बना देता हूँ ये वाली इस तरह से, ठीक है। ये वाली किसकी होगी, ये हटा देंगे इधर का पार्ट, ये किसकी होगी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, एन चैनल की। तो मैंने एन चैनल पी चैनल दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बता दी है, किसकी, ड्रेन कैरेक्टरिस्टिक्स भी और ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स भी, किसकी, जे फैट की भी यही है सेम और डिप्लेशन टाइप MOSFET की भी यही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन न्यूमेरिकल आता है। न्यूमेरिकल देखिए बहुत मैंने कितनी बार आपको बताया भी होगा, वीडियो जब आपको दिया है उसमें भी मैंने बताया है कि अगर हम बात करें ओपैम्प की तो ओपैम्प में समर, जो ओपैम्प की एक तरह से एप्लीकेशन है उसमें समर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है, एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है जिसमें हमें वी टू दिया हुआ है ट्वेंटी मिली वोल्ट और वी वन दिया हुआ है कितना, फोर्टी मिली वोल्ट, ठीक है ना। तो यानी कि वी वन वी टू हमें दिया हुआ है, ये हमारा आर वन आर टू हो गए। सर्किट को देख के पहचानना है आपको, सर्किट को हमने देखा और पहचाना तो ये सर्किट हमारा किसका निकला, समिंग एम्पलीफायर का, ठीक है। यानी कि ओपैम्प एज ए समर का ये हमारा सर्किट है, ठीक है। तो समर का सर्किट है तो बस हमें क्या करना है, बहुत ईजिली हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व कर सकते हैं चलिए देख लेते हैं। हमें क्या करना है, इसमें आउटपुट वोल्टेज पूछा है, ठीक है। तो आउटपुट वोल्टेज हमें पता है, ये टू इनपुट्स के लिए दिया हुआ है, तो हमें पता है समिंग एम्पलीफायर का फॉर्मूला हम जानते हैं। क्या जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है? अगर मैं आपसे बोलूँ कि समिंग एम्पलीफायर का फॉर्मूला क्या होता है तो आप क्या जवाब देंगे, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया है तो आपको सब याद होगा, ठीक है। तो क्या होता है, अगर हम बात करेंगे output voltage V equals to minus, क्या लिखेंगे, minus R F upon R one, minus R F upon R one और वी इनपुट वन या यहाँ पर वी वन दे रखा है तो वी वन लिख लेंगे, ठीक है। माइनस को बाहर कर लीजिए, plus R F upon R two और वी टू, ठीक है। ये फॉर्मूला हो गया दो इनपुट के लिए, तीन इनपुट होते तो और ज़्यादा ऐड करते हैं, ठीक है। ये आर वन आर टू मैंने इसलिए अलग अलग किए क्योंकि आर वन आर टू दोनों अलग दिए, अगर दोनों सेम होते तो इसको कॉमन ले लेते बाहर, आर एफ तो हमारा सेम है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में हम वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। क्या किया, R F R one, R F हमें कितना दे रखा है, आर एफ हमें दे रखा है फोर सेवेंटी, तो माइनस फोर सेवेंटी अपॉन कितना दे रखा है R one, forty seven, kilo में है दोनों तो multiply ten to the power three करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और मल्टीप्लाई इसमें हम क्या करेंगे, वी वन, वी वन कितना दिया हुआ है फोर्टी, तो फोर्टी मिली वोल्ट है, तो forty into ten to the power minus three यहाँ पर हम ले लेंगे इसको, ठीक है ना। चलिए अब हमारा आगे क्या होगा, प्लस आर एफ फिर से हमारा कितना दिया हुआ है, four seventy upon R two कितना दिया हुआ है, ट्वेल्व, और मल्टीप्लाई इसमें हम क्या कर देंगे वी टू से, वी टू कितना है twenty into ten to the power minus three, ये लिख लेंगे, सॉल्व कर लेंगे बस। अब आपको क्या करना है, कैलकुलेशन करनी है। देखिए कितना सिंपल सा न्यूमेरिकल था और कितने नंबर में दिया हुआ है इस न्यूमेरिकल को, पाँच नंबर में। न्यूमेरिकल पक्का बच्चे छोड़ के आते हैं, पता नहीं क्यों डर जाते हैं डायग्राम को देखिए, कितना ईजी डायग्राम है, बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। और कैलकुलेशन ही करनी थी इस न्यूमेरिकल में और आपके पाँच नंबर एकदम पूरे पक्के, थ्योरी में तो जबकि पूरे मार्क्स मिलते भी नहीं है, ठीक है। और नहीं सात नंबर का है, सात नंबर का है, पाँच तो क्वेश्चन करने, सात नंबर का बताइए इतना हल्का सा न्यूमेरिकल, ठीक है। अगला भी न्यूमेरिकल है, अगला न्यूमेरिकल भी बहुत ईजी है, सात नंबर का ही है, समझ लीजिए बहुत ईजी है ये भी। दोनों न्यूमेरिकल करते तो चौदह नंबर तो यही हो गए, ठीक है। देखिए इसमें क्या दे रखा है, I C Q and V C Q, आपको कंफ्यूज करने के लिए I C Q V C E Q दे दिया, तो आप यहाँ पर क्या मान के चलेंगे, आई सी और वी सी मानकर चलेंगे, ठीक है। तो आई सी मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर, फिर वो ऊपर रह जाता है। आई सी कितना दिया हुआ है, एक सेकेंड, आई सी हमारा है, यहाँ पे लिख लेता हूँ, आई सी हमें दिया हुआ है कितना, टू मिली एम्पियर, और V C E, V C E कितना दिया हुआ है, टेन वोल्ट, ठीक है। ये मैंने नोट कर लिए हैं, बट एक सेकेंड, टू मिली एम्पियर और ten volt, two milli ampere and ten volt, ये तो टू मिली एम्पियर है और V C E ten volt, ये दिए हुए हैं, ठीक है ना, वी सी ये दिए हुए हैं। अब ये देखिए सर्किट आपको देख के पता चल गया वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग का है, किसका है, वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग का। तो ईजिली आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व कर सकते हैं देखिए, इसमें कैलकुलेट क्या करने के लिए बोला है उसने, एक तो आर वन बोला है और एक आर सी कैलकुलेट करने के लिए बोला है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें कैलकुलेट कराई। अब हमें पता है, हमें पता है क्या कि हम आई सी, आई सी जो हमारा होता है, जो हम निकालते हैं आई सी करंट, वो कितना होता है, उसका formula V B minus V B E upon R E, ठीक है, ये होता है। अब वी बी यहाँ पर ट्रांजिस्टर का दिया हुआ नहीं है कि ट्रांजिस्टर सिलिकॉन का है या जर्मेनियम का, तो आप इसको नेगलेक्ट भी कर सकते हैं, जीरो भी मानकर चल सकते हैं, सिलिकॉन भी जीरो पॉइंट सेवन भी मानकर चल सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आप नेगलेक्ट करके चलिए, नहीं दिया है तो आप इसको नेगलेक्ट करके चलिए। अब वी बी, वी बी हम कैसे कैलकुलेट करते थे, वी बी का हमें ध्यान है, यहाँ से हम वी बी कैलकुलेट करते थे। वी बी हमारा कितना आया था, V C C into R two upon R one plus R two, ठीक है ना, R one plus R two, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे अपना V B in the terms of R one. R one की टर्म्स में हम यहाँ पर वी बी कैलकुलेट कर लेंगे, यानी कि वी सी सी एटीन वोल्ट दिया हुआ है, वी सी सी पुट कर देंगे, आर टू हमें कितना दिया हुआ है एटीन, ठीक है, तो एटीन हम लिख लेंगे, इनकी मल्टीप्लाई कर लेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी आएगा हमारा उसको हम लिख लेंगे, आ, आ, जो भी हमारा आएगा आर वन की फॉर्म में हमारा आ जाएगा वी बी। तो उस आर वन की फॉर्म में ही हम आर बी इसे वी बी को यहाँ पर पुट कर लेंगे और आर ई हमें यहाँ पर ये दे रखा है, ठीक है, आर ई भी हमें दे रखा है, तो हम ये आर ई पुट कर लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ से, और आई सी हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये रहा टू मिली एम्पियर है, तो into ten to the power minus three जरूर कर लेंगे, two into ten to the power minus three. तो हमारे पास क्या है, देखिए मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, आई सी भी दिया हुआ है, वी भी हमने कैलकुलेट कर लिया आर वन की फॉर्म में, और आर ई हमें दिया हुआ है ये रहा, तो यानी सब कुछ दिया हुआ है। अब इस फॉर्मूले में जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो क्या बचेगा हमारा, आर वन बचेगा, तो वहाँ से हम आर वन कैलकुलेट कर लेंगे, हमारा आर वन कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है ना। कैलकुलेशन आप अपने आप कर लीजिएगा, कैलकुलेशन तो कर ही सकते हैं, बीटेक सेकेंड ईयर में आप, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका ये हो गया सॉल्व। अब हमने क्या निकालना है, दूसरी चीज़ हमें निकालनी है वी आर सी। अब आर सी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वी सी वाले जो इक्वेशन होती है उसका फॉर्मूला पुट करेंगे। वी सी इक्वल्स टू कितना आया था हमारा, अगर हम देखें तो कितना था, V C C minus I C into R C plus R, ये आता है सॉल्व करने के बाद, ठीक है ना। तो हमें पता है जो आई सी है वो हमारा ऑलमोस्ट इक्वल्स टू आई होता है, तो आई हमने क्या है, या बल्कि आई सी तो हमें दे ही रखा है, तो आई सी तो हाँ क्वेश्चन में दे ही रखा है, और वी सी भी हमें क्वेश्चन में दे रखा है, वी सी सी भी हमें दे रखा है, आर ई भी दे रखा है, तो यहाँ से आर सी तो कैलकुलेट कर ही लेंगे इजली, सारी चीज़ें हैं। ये तो बहुत सिंपल हो गया और भी, ठीक है। तो बस इतना सिंपल सा न्यूमेरिकल सात नंबर में, बस कैलकुलेशन में ना, आप कैलकुलेशन में कोई गलती ना कर लेना एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि draw and explain the block diagram of ramp type digital voltmeter. Digital voltmeter मैं आपको यूनिट फिफ्थ में पढ़ा चुका हूँ स्टार्टिंग में, मैं उसका वीडियो आपको नीचे शेयर कर दूंगा Digital Voltmeter का, ठीक है ना। तो आप वहाँ से ये वाला क्वेश्चन वहाँ से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में देख लेना, वैसे आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में भी है, ठीक है। हाँ, यूनिट फिफ्थ, यूनिट फिफ्थ के स्टार्टिंग के पहले या दूसरे लेक्चर में ही वोल्टमीटर आपको मिल जाएगा, पहले में ही मिल जाएगा बल्कि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है derive an expression of A M modulated waveform. ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपको क्या है, ये वाला क्वेश्चन आपको नहीं करना है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपके सिलेबस से बाहर का है, यानी कि जब पिछले फर्स्ट ईयर में जो फिफ्थ यूनिट हुआ करती थी कम्युनिकेशन वाली, उसका है ये क्वेश्चन, तो इसलिए आपको ये वाला क्वेश्चन पढ़ना नहीं है, ठीक है। ये आपका सिलेबस का नहीं है, कभी इसको भी पढ़ के पढ़ने बैठ जाओ, टाइम ख़राब करो, जो मेन है वही पढ़ो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, describe the operation of C R T with neat diagram, ठीक है, नीट ब्लॉक डायग्राम, यानी कि CRT भी हम पढ़ चुके हैं उसी यूनिट फिफ्थ में, मैंने कहा था ना CRO और CRT बहुत इंपॉर्टेंट है, और how unknown frequency is measured using CRO, तो इन दोनों का वीडियो भी, यानी कि एक मेजरमेंट का वीडियो जो है वो अलग है, और मैंने मेजरमेंट का सारा एक सबका एक वीडियो बनाया गया, वोल्टेज, करंट, Frequency, फेस, और ये जो है हमारे ये मेजरमेंट का, और एक लिसेजिस पैटर्न का अलग से बना रखा है वो, और CRO का जो ब्लॉक डायग्राम है वो, और CRT का जो ब्लॉक डायग्राम है वो, वो मैंने सब एक्सप्लेन अलग अलग करके वीडियो बना रखे हैं, मैं वो सारी वीडियो नीचे शेयर कर दूंगा, आप एक बार उन वीडियोस को देख लेना डिस्क्रिप्शन में जाके। डिस्क्रिप्शन का तो आपको पता ही होगा कि हम डिस्क्रिप्शन में कैसे चेक करते हैं कि क्या क्या है। नीचे जो वीडियो होता है हमारा वीडियो, अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप पे चला रहे हैं तो जहाँ पर वीडियो प्ले हो रहा, प्ले हो रहा है यूट्यूब में, तो उसके नीचे जब आप जाएंगे तो जहाँ पर प्ले हो रहा है उस स्क्रीन के नीचे देखेंगे तो कमेंट जहाँ पर लिखे जाते हैं, उससे ऊपर जहाँ पर चैनल का नाम आता है वहाँ पर आप क्लिक करके सो मोर रहता है, तो सो मोर पर क्लिक करके आप वहाँ पर देख सकते हैं जो डिस्क्रिप्शन है वो सारा डिस्क्रिप्शन उसमें आ जाते हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पर देखेंगे तो नीचे क्लिक करने का एक ऑप्शन होता है, उससे नीचे चैनल का नाम होता है जहाँ पर फोटो लगा होता है, उससे नीचे जहाँ वीडियो प्ले हो रहा है, ठीक है, उससे नीचे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उसमें सारे वीडियो जो मैं ऐड करता हूँ वो वहाँ से डायरेक्ट लिंक होता है, आप उस पर क्लिक करेंगे डायरेक्ट उस वीडियो पर पहुँच सकते हैं, ठीक है। सेक्शन बी आपका ये कंप्लीट हो चुका है, आज के लिए इतना सफिशिएंट है। नेक्स्ट वीडियो में हम इस पेपर का सेक्शन सी कंप्लीट करेंगे और कल तक हमारे दो पेपर्स कंप्लीट हो जाएंगे। और ये दो पेपर करने के बाद आपको लगेगा कि हाँ आपका इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ हो चुका है, ठीक है, ये बहुत अच्छा हो चुका है। चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ओके।